Hello everyone, welcome back to aroundsatya। क्या हाल चाल, सब बढ़िया? चलिए तो आ गया हूं मैं एक बार फिर से लेकर के आप सभी के लिए हाई स्कूल की poem animals, जिसको लिखा है Walt Whitman ने। आज हम जानेंगे इस वीडियो में इसकी हिंदी एक्सप्लेनेशन और Central Idea के बारे में। तो चलिए बिना समय गंवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। Let's begin the video. I think I could turn and live with animals. अब यहाँ पे जो कवि कहते हैं मुझे लगता है I could turn, मैं बदल सकता हूं, मतलब कि मैं खुद जानवर में परिवर्तित हो सकता हूं, एंड लिव विद animals, और जानवरों के साथ रहना चाहता हूं। They are so placid, they are वे होते हैं, सो प्लेसिड मतलब बहुत शांत, and self content, self content का मतलब अपने में मस्त रहने वाले, आत्मसंतुष्ट, उन्हें किसी से ज्यादा मतलब नहीं रहता है। I stand, मैं खड़ा होता हूं, एंड लुक एट देम, और उन्हें देखता हूं, लॉन्ग एंड लॉन्ग, एक लंबे समय तक। तो इस पहले वाले स्टेंजा में जो कवि हैं उनकी इच्छा है कि वो पशुओं में बदल जाए, क्योंकि वो जानवरों की दुनिया से बहुत उकता गए हैं, उससे बहुत ऊब चुके हैं, तो वो पशु बनना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि पशुओं में जो गुण होता है ना, किसी के साथ शिकायत नहीं करते, अपने आप में मस्त रहते हैं, आत्मसंतुष्ट रहते हैं, शांत रहते हैं, ठीक है। तो इन गुणों की वजह से कवि जो है उनके साथ रहना चाहते हैं, उनके साथ समय बिताना चाहते हैं और उन्हें देर तक खड़े होकर के देखते हैं। आगे देखेंगे, they do not sweat and whine about their condition. अब यहाँ पे जो है they do not मतलब वे नहीं करते, sweat and whine, sweat and whine का मतलब है शिकायत करना या रोना, अबाउट their condition, अपनी परिस्थिति के बारे में। जो जानवर होते हैं कभी इससे उनको फर्क नहीं पड़ता कि हमारी सिचुएशन क्या है, स्थिति क्या है, क्या नुकसान हुआ, क्या घाटा हुआ, कभी ना तो शिकायत करते हैं किसी से, ना कभी रोना रोते हैं कि हमारा ये खराब हो गया, हमारा वो खराब हो गया, हमारी संपत्ति लुट गई, वो हो गया, मतलब इस पर कोई शिकायत नहीं करते और रोते भी नहीं है इन सारी चीज़ों पे। They do not lie awake in the dark and weep for their sins. They यानी वे do not lie awake, वे जागे नहीं रहते, इन the dark यानी अंधेरे में, एंड वीप और रोते हैं, फॉर their sins अपने पापों के लिए। क्या होता है यहीं दूसरी तरफ क्या होता है कि जो इंसान होता है वो अब अगर उसने कोई पाप किया तो रात को जगेगा, उसे रात भर नींद नहीं आएगी, बहुत रोएगा, विलाप करेगा। लेकिन वहीं पे जो जानवर होते हैं वो रात को जाग करके जो भी उनके द्वारा कोई पाप हुआ है, कोई गलत काम हुआ, उसके लिए शिकायत नहीं करते, मतलब रोते नहीं हैं उसके लिए। रात को जा करके अपने जो भी पाप किए वो उसके लिए कभी वो रोएंगे नहीं या कभी वो जागेंगे नहीं, रात भर जा करके रोते नहीं, ऐसा जानवर नहीं करते हैं। They do not make me sick discussing their duty to God. They यानी वे do not make me sick, मुझे बीमार नहीं करते, मतलब परेशान नहीं करते, डिस्कसिंग बात करके, their duty उनके कर्तव्य, टू गॉड यानी भगवान के प्रति। जहां इंसान अपने कर्तव्यों का बखान करता है कि हमारे, हमें ये करना चाहिए, हमें वो करना चाहिए, वरना भगवान नाराज हो जाएगा, निराश हो जाएगा, हमें श्राप देगा, हम पर अत्याचार करेगा या हमें वो, अ, मतलब कि अपनी विपत्ति हमारे ऊपर भेजेगा। लेकिन वहीं पे जो जानवर होते हैं वो ऐसा नहीं करते कि तुम्हें ये करना चाहिए, तुम्हें वो करना चाहिए, वरना भगवान नाराज हो जाएगा। उन्हें इससे कोई मतलब नहीं है और ना ही वो क्या करते हैं, डिस्कस नहीं करते इस तरीके से, अपने कर्तव्य नहीं बताते, ना ही भगवान से कोई अपेक्षा रखते कि भगवान आएंगे और हमारी मदद करेंगे। वो अपने आप में मस्त रहते हैं, उन्हें जो सही लगता है वही वो करते हैं, ठीक। तो ये रहे दो स्टेंजा। आगे आइए देखते हैं अगले स्टेंजा में कि उसकी मीनिंग क्या है।
Not one is dissatisfied, not one is demented with the mania of owning things. इस लाइन में जो कवि है वो कहते हैं कि नॉट वन इज डिससेटिस्फाइड, कोई भी डिससेटिस्फाइड में असंतुष्ट है, not one is demented, demented मतलब पागल है, विद द मानिया यानी सनक से, ऑफ ओनिंग थिंग्स यानी ओनिंग मतलब अपना बनाना, थिंग्स मतलब चीजों को। तो इस लाइन में कवि कहता है कि जो जानवर है ना वो इंसानों के जैसे चीजों को प्राप्त करने के लिए आ, कोई पागल नहीं है, उस पागलपन के सनक से कोई जूझ नहीं रहा है, कोई भी असंतुष्ट नहीं है। ऐसा जानवर हमने नहीं देखा कि जो असंतुष्ट हो, कोई भी पागल नहीं कि हमें वो चीज चाहिए वो चीज चाहिए, सब मस्त है अपने आप में। Not one kneels to another nor to his kind that lived thousands of years ago. Not one कोई नहीं, नील्स यानी झुकता है, टू अनदर दूसरे के सामने, नॉर और ना ही, टू हिज काइंड अपने तरीके के, दैट जो लिव्ड रहता था या रहा था, थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स अगो हजारों साल पहले। मतलब इंसानों में क्या होता है कि अगर हमारा कोई पूर्वज है, अगर हमसे कोई बड़ा है या कोई हजारों साल पहले वो आया, तो हम क्या करते हैं, उसके सामने झुकते हैं, अपना श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं उसके सामने। लेकिन जानवरों में ऐसा कुछ नहीं है, जानवर किसी के सामने नहीं झुकते। जिसे होता है ना, हिरन कभी जाके शेर के आगे नहीं झुकेगा, तुम राजा तो हम तुम्हारे आगे झुकेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। और ना ही जो हिरन है अपने से पहले आए हजार साल पहले किसी पूर्वज के सामने जाके झुकेगा, वो किसी के सामने झुकते नहीं, सब अपने आप को बराबर समझते हैं। या यहाँ पे जो कवि है वो कहता है कि किसी को ना झुकना भी नहीं चाहिए, क्योंकि जानवर सब बराबर होते हैं, इक्वल होते हैं, किसी के सामने झुकने की उन्हें जरूरत ही नहीं है। Not one is respectable और unhappy over the whole earth. Not one यानी कोई नहीं, इज रेस्पेक्टेबल मतलब सम्मानीय है, और अनहैप्पी या नाखुश है, ओवर द होल अर्थ पूरी धरती पर। उनमें से वो जो जानवर है ना वो अपने आप में क्या कहते हैं कि हम में से कोई भी बहुत ज़्यादा रेस्पेक्टेबल नहीं है और ना ही हम में से कोई बहुत ज़्यादा नाखुश है पूरी धरती पे, हम सब बराबर हैं, तो किसी को भी आदर देने की जरूरत नहीं है। तो जानवर कभी कहता है कि जानवर जो है आपस में सब बराबर है, इसलिए वो किसी को आदर नहीं देना चाहते हैं, सब इक्वल है। आइए अगले स्टेंजा के बारे में जानते हैं। So they show their relations to me and I accept them. So इसलिए दे मीन्स वे, सो मीन्स दर्शाते हैं, दियर मीन्स उनके, रिलेशन संबंध, टू मी मुझसे, एंड आई एक्सेप्ट देम और मैं उन्हें स्वीकार करता हूँ। कहने का मतलब यहाँ पे ये है, जो जानवर है वो कवि से अपनी समानताएं दिखाते हैं, ठीक है। अगली लाइन में लिखा है they bring me tokens of myself. They means way, bring means लाते, मी मीन्स मुझे, टोकन्स का मतलब यहाँ पे ये है जन्मजात गुण, ऑफ माई सेल्फ मेरे। यानी यहाँ पे कवि को जो लगता है कहीं ना कहीं जानवर जो है वो मनुष्यों का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व करते हैं। They evince them plainly in their possession. They means वे, एविंस जताते हैं, दे मीन्स खुद को, प्लेनली स्पष्ट रूप से, इन दियर पोजेशन अपने स्वामित्व में। यानी कवि को यहाँ पे ये लगता है कि जानवरों में वो गुण हैं जो पहले कभी मनुष्यों में हुआ करते थे, जैसे कि दयालुता, मासूमियत, आत्मसंतुष्टि। अब ये जो सारे गुण हैं वो सभी गुण अब वो जानवरों में चले गए हैं, अब वो गुण मनुष्यों में नहीं रहे, ठीक।
I wonder where they get those tokens. I wonder मुझे आश्चर्य होता है कि वेयर कहाँ से दे मीन्स उन्होंने गेट मीन्स पाया, those means उन टोकन्स मीन्स गुणों को, जन्मजात गुणों को। कवि को लगता है कि मुझे आश्चर्य होता है कि आखिर उन्हें वो जन्मजात गुण मिले कहाँ से, वो जो दयालुता के गुण, मासूमियत, आत्मसंतुष्टि, ये गुण जानवरों को मिले कैसे, ठीक है। Did I pass that way huge times ago and negligently drop them? Did I नहीं क्या, I pass that मतलब मैं गुजरा था the way उस रास्ते से, ह्यूज टाइम्स अगो बहुत समय पहले, एंड नेग्लिजेंटली जानबूझ करके ड्रॉप देम उसे गिरा दिया था, ठीक है, लापरवाही से भी आप कह सकते हैं। यानी यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि जो मनुष्यों में गुण होते हैं, दयालुता के, मासूमियत के, आत्मसंतुष्टि के, वो सारे गुण जो मनुष्य है वो कई वर्षों या ह-, बहुत वर्षों पहले उसे छोड़ चुका है। क्यों? क्योंकि इंसान संपत्ति पाने के चीज में, बहुत ज्यादा प्रॉपर्टी खड़ी करने के, अ, रूप में अब बहुत पागल हुआ पड़ा है, संपत्ति के पीछे, दौलत के पीछे, वो सारी, अ, अपने गुणों को भूल चुका है और वो सब गुण मनुष्यों में, अ, वो सभी गुण जो मनुष्यों के थे वो अब जानवरों में चले गए। कौन से गुण? मासूमियत, आत्मसंतुष्टि, दयालुता। और इंसान पागल है पैसे के पीछे, धन के पीछे, और वो इन सब चीजों को भूल गया। कवि यहाँ पे सिंपली कहना ये चाहता है कि जो मनुष्य है उन्हें भी वो जो, अ, म-, अ, जानवरों में जो गुण है उन्हें अपने अंदर फिर से लाने की जरूरत है, ठीक। तो ये रहा इसका हिंदी एक्सप्लेनेशन इस poem का। आइए अब जान लेते हैं इसका Central Idea. तो ये है central idea of the poem Animals. आइए देखते हैं। The poem Animals is composed by Walt Whitman. Animals Kavita Walt Whitman के द्वारा कंपोज की गई है या लिखी गई है। The poet shows the contrast between animals and human beings. जो कवि हैं वो जानवरों और मनुष्यों के बीच में एक विरोध दिखाते हैं, कंट्रास्ट दिखाते हैं, विरोधाभास दिखाते हैं, ठीक है। क्या दिखाते हैं? अकॉर्डिंग टू द पोएट, कवि के अनुसार animals यानी जानवर are better than human beings. कवि के अनुसार जो जानवर होते हैं वो मनुष्यों से बहुत अच्छे होते हैं। एंड और हैव ऑल द क्वालिटीज, सभी गुण होते हैं that ह्यूमंस, जो मनुष्य लैक कमी है और हैव फॉरगॉटन या भूल गए हैं। कवि के अनुसार जो जानवर होते हैं उनमें सभी गुण होते हैं जो एक मनुष्य में होना चाहिए, लेकिन जो मनुष्य हैं उन गुणों को भूल चुके हैं या उनमें उन गुणों की कमी है। आइए आगे देखते हैं। The theme of the poem is not to say how good animals are, but to compare humans with them in order to highlight the flaws of human nature. पहले वर्ड की मीनिंग समझ लेते हैं। The theme, theme का मतलब होता है एक विशेष टॉपिक है, विशेष पॉइंट है, विशेष मुद्दा जिस पे आप बात करते हो। द poem यानी कविता की इज नॉट टू से, कहना नहीं है हाउ गुड, कितने अच्छे animals यानी जानवर हैं, Are but to compare, लेकिन तुलना करना ह्यूमंस विद देम, उनके साथ मनुष्यों की, in order to highlight, highlight करने के लिए मतलब उसको केंद्र में लाने के लिए, उसको दिखाने के लिए, द फ्लॉज यानी कमी ऑफ ह्यूमन नेचर यानी मनुष्यों की, ठीक। यानी जो मनुष्य है ना, बहुत सारे गुण है जो भूल चुके हैं, जैसे कि, अ, मासूमियत मनुष्यों में नहीं रह गई है, उनमें, अ, संतुष्टि, आत्मसंतुष्टि नहीं रह गई है, उनमें, अ, दयालुता की कमी है। तो अब यहाँ पे जो कवि हैं वो ये नहीं कहना चाहते, ये नहीं कहना चाहते हैं कि animals कितने अच्छे होते हैं, उनमें कितने ज्यादा गुण होते हैं, बट वो ये कहना चाहते हैं कि मनुष्यों में जो कमियां हैं, जो गुण उनमें नहीं है, जो वो लैक कर रहे हैं, वो सारी चीजें उन्हें एनिमल से यानी जानवरों से सीखने की जरूरत है। अब ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि मनुष्य ना इतना ज्यादा स्वार्थी हो गया है कि उसके अंदर से मासूमियत, भोलापन, दयालुता, आत्मसंतुष्टि सब गायब हो गया। वो पैसों के पीछे भाग रहा है, भागता चला जा रहा है। लेकिन जानवर ऐसा कुछ नहीं होता, जानवरों में वो बस अपने आप में मस्त रहते हैं, उनको पैसा कौड़ी से कोई मतलब नहीं रहता, लेकिन मनुष्यों को होता है। तो कवि बस इतना कहना चाहता है कि मनुष्यों के अंदर भी ये सारे गुण होने चाहिए जो जानवरों में होते हैं, ठीक। तो ये था central idea of the poem animals, ठीक है। तो मैंने हिंदी एक्सप्लेनेशन और Central Idea दोनों को कवर कर दिया है, ठीक। आई होप आपको चीजें समझ में आई होंगी और आपको मदद भी मिलेगा कि आप गुड मार्क्स गेन कर सकें बोर्ड एग्जाम्स में, ठीक है। तो मेरा एक्सप्लेनेशन आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। Thanks for watching.